नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की शीर्ष व अग्रणी संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स ने 17 नवंबर 2021 को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के संस्थापक व राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार का व्यापार जगत और उद्योगों के साथ संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता व राज्यसभा सांसद प्रफुल्ल पटेल एवं राकापा के Nagpur शहर अध्यक्ष व नगर सेवक दुनेश्वर पेठे, पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध मोहिते पाटिल, पूर्व राज्य मंत्री रमेश बंग अतिथि के रूप में उपस्थित थे। चेंबर के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया ने विदर्भ के व्यापार जगत की ओर से शरद पवार, प्रफुल्ल भाई पटेल एवं दुनेश्वर पेठे का शॉल, श्रीफल, पुष्पहार व स्मृति चिन्ह देकर उनका स्वागत सत्कार किया। चेंबर के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाड़िया ने अपने संबोधन में कहा कि चेंबर ने हमेशा ही व्यापारिक हितों के साथ जनमानस के हितार्थ कार्य किया है और भविष्य में भी ये कार्य जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी के समय एवं लॉकडाउन से उत्पन्न परिस्थितियों के चलते छोटे व्यापार एवं व्यवसायियों को काफी नुकसान हुआ है। कई को दुकान बंद करनी पड़ी है, कई व्यापारी आत्महत्या करने को मजबूर हो गए, जो कि चिंता का विषय है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के व्यक्तिगत आमंत्रण पर जैन समाज के सर्वोच्च साध्वी भरत गौरव गणिनी प्रमुख श्री ज्ञानमती माताजी का मंगल आगमन बड़े आत्मीय एवं विशिष्ट सम्मान के साथ 14 नवंबर 2021 को सुबह साढ़े नौ बजे राष्ट्रपति भवन में हुआ। सर्वप्रथम संघ सहित पधारी पूज्य माताजी का साउथ कोर्ट के प्रवेश द्वार पर राष्ट्रपति के सचिव ने अभिवंदन किया। पुनः गाइड के माध्यम से साढ़े तीन सौ एकड़ में विकसित राष्ट्रपति भवन के विभिन्न विशेष स्थानों पर समस्त संघ को भ्रमण कराया गया, जिसमें Ashoka hall, Darbar hall, Mughal garden आदि स्थान शामिल रहे। राष्ट्रपति ने उत्साह के साथ अपनी धर्मपत्नी प्रथम महिला सविता कोविंद और पुत्री के साथ पूज्य माताजी को प्रणाम किया और अपने बैठक कक्ष में आमंत्रित कर लगभग 25 मिनट पूज्य माताजी एवं उनके साथ प्रज्ञा श्रमणी आर्य का श्री चंदनामती माताजी व पीठाधीश स्वस्ति श्री रविंद्र कीर्ति स्वामी जी से व्यक्तिगत चर्चा की। पूज्य माताजी के बैठने की व्यवस्था सम्मान काष्ठ के तख्त व सिंहासन पर की गई। पश्चात राष्ट्रपति भवन के हॉल में एक सामूहिक उद्बोधन सभा का आयोजन हुआ। सभा के शुभारंभ में जम्बूद्वीप संस्थान की ओर से सुरेश जैन, कुलाधिपति, मुरादाबाद आदि श्रद्धालुओं ने उन्हें गुलदस्ता व प्रतीक चिन्ह भेंट किया। Nagpur मंडल सुरक्षा संगठन, एनडीआरएफ टीम, नागरिक दुर्घटना राहत ट्रेन की मेडिकल टीम और एआरएमई के साथ समन्वय में एक वास्तविक राहत और बचाव अभियान का आयोजन किया गया।
Nagpur और खापरी स्टेशनों के बीच शून्य एक शून्य चार छह दीक्षाभूमि एक्सप्रेस के दो डिब्बे पटरी से उतर गए। कोच एस वन और सामान्य द्वितीय श्रेणी ट्रेन का पिछला हिस्सा प्रभावित हुआ और रेलवे कर्मियों की तैयारियों की जांच के लिए बचाव अभियान चलाया गया। घटनाओं और एक साथ राहत कार्यों के साथ यात्रियों को बचाने के लिए Nagpur मंडल ने विभिन्न विभागों और राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ और नागरिक प्रशासन के 200 कर्मचारियों को प्रभावित कोचों में यात्रियों को बचाने, राहत कार्यों को चलाने और अंततः सामान्य स्थिति बहाल करने के लिए शामिल किया। यातायात की तेज आवाजाही के लिए ट्रैक शामिल किया गया। DRM Richa Khare, DRM PS Khairnar, वरिष्ठ मंडल सुरक्षा अधिकारी Barapatre, senior DCM Krishnanath Patil, senior DME Laxminarayan और अन्य शाखा अधिकारियों ने मॉक ड्रिल में भाग लिया। डीआरएम ऋचा खरे ने कहा, यह एक आपदा में प्रतिक्रिया करने के लिए सभी विभागों की तैयारियों की जांच करने और संचार कौशल के साथ साथ समन्वय विकसित करने के लिए एक अभ्यास है। गार्ड रेजिमेंटल सेंटर कामठी के तत्वावधान में हाल ही में 130वें कोर्स के रिक्रूट ने भारतीय सेना के सैनिक के रूप में शपथ ली। इस अवसर पर शानदार भव्य पासिंग आउट परेड आयोजित की गई। परेड के दौरान उन्होंने जान की कीमत पर भी देश की रक्षा करने की शपथ ली। गार्ड रेजिमेंटल सेंटर के इतिहास में ये पहली बार था कि परेड की समीक्षा एक वायुसेना अधिकारी air marshal Shashikar Chaudhary, AVSM, VSM, ADC, AOC in C maintenance command द्वारा की गई, जो कि संयुक्त कौशल की सच्ची भावना को प्रदर्शित करता है। रिक्रूटों को संबोधित करते हुए समीक्षक ने बताया कि सैनिक होना एक गर्व का विषय है और साथ ही भरी जिम्मेदारी भी है। उन्होंने रिक्रूटों को शारीरिक, मानसिक और हर प्रकार से देश की सेवा के लिए प्रोत्साहित किया। उन्होंने प्रशिक्षण के दौरान विभिन्न क्षेत्रों में अच्छे प्रदर्शन के लिए उत्कृष्ट गार्ड्समैनों को मेडल देकर सम्मानित किया। सभी क्षेत्र में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए रिक्रूट कुमावत नरेंद्र मधुराम को सर्वश्रेष्ठ रिक्रूट की ट्रॉफी प्रदान की गई, जो कि महाराष्ट्र के ठाणे जिले का निवासी है। Art of living Bharatiya Agrawal Ekta club Hariom Baba Gaushala Ashram trust के संयुक्त तत्वावधान में सुरेश भट्ट सभागृह में दिव्य भजन संध्या का आयोजन किया गया। भजन संध्या का दीप प्रज्वलन महापौर Dayashankar Tiwari, Sumeru Sandhya singer Praveen Mehta, art of living apex कार्यकारिणी के संदीप खेड़कर, विजय रामानी, भारतीय अग्रवाल एकता क्लब के चेयरमैन सीए राजेश मोदी, हरिओम बाबा आश्रम के अध्यक्ष ओम प्रकाश अग्रवाल, रवि गोकुल चंद अग्रवाल, विजय लोहिया, शंभू टेकरीवाल, शैलेंद्र अग्रवाल के हस्ते हुआ। सभी का स्वागत ओम प्रकाश अग्रवाल, सीए राजेश मोदी ने किया। प्रवीण मेहता का शॉल श्रीफल से स्वागत रवि अग्रवाल, विजय लोहिया ने किया। पश्चात गायक प्रवीण मेहता ने आर्ट ऑफ लिविंग के भजन के साथ श्याम बाबा के भजन की प्रस्तुति दी। कार्यक्रम का संचालन विजय सराफ ने किया। विशेष रूप से धर्मपाल अग्रवाल, चंद्रप्रकाश जेजानी, राजेश शेट्टी, रतन पोद्दार, संतोष कुमार अग्रवाल, राजेश गोयल, संदीप गोयल उपस्थित थे। कार्यक्रम की सफलता के लिए मनीष कामवानी, प्रवीण पुनियानी, हर्षल कोतुरवार, काजल वेंगशियानी, देवांगी गोसेवाड़े, दीपा कामवानी, नंदिनी ठक्कर अग्रवाल, विशाल अग्रवाल, शंभू टेकरीवाल, शैलेंद्र अग्रवाल, राजीव चौधरी, राज अग्रवाल, सीए संजय अग्रवाल, कौशिक अग्रवाल, सविनय अग्रवाल, संदीप खेमका, राजेश खंडेलवाल, पवन अग्रवाल ने प्रयास किया। कार्तिकी एकादशी के शुभ अवसर पर महालगी नगर स्थित स्वातंत्र संग्राम कॉलोनी हनुमान मंदिर से पालकी एवं दिंडी निकाली गई। पालकी यात्रा प्रारंभ करने के पहले लोकमंच ज्येष्ठ नागरिक मंडल के सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर, नामदेव शिंगणे, वासुदेव खड़से, धोंडीबा नेताम, तारा रिठे, लीला नेताम, करुणा रिठे, कमला मोंढे ने पूजा अर्चना की। पालकी यात्रा हनुमान मंदिर शिवाजी पार्क से प्रारंभ होकर विभिन्न रास्तों से वापस हनुमान मंदिर पहुंची, जहां आरती व प्रसाद वितरण के बाद यात्रा का समापन हुआ। कार्यक्रम के सफलतार्थ वैशाली नेवारे, गिरीश दलाल, तितरमारे, सतीश टेटे, नामदेव कोलमकर, जंजाल मिस्त्री, विनोद सेलोकर, चेतन राउत, एकनाथ शास्त्रकार, सिंधु मिसाल, प्रिया चौहान, विजया बंसोड़, विमल घारपेंढे, कल्पना बैतकर, विजया सहारे, उत्तरा देवड़े, सीमा टेटे, नर्मदा ईश्वरकर, ललिता ढोबले, मनोरमा नितनवरे, छाया निनावे, छाया वानखेड़े, सुनीता ठाकरे, प्रमिला पठारे, कापटे, साठवने, मानमोड़े, पिंपलकर आदि ने प्रयास किया। सुशीला नगर सिंधी पंचायत सुशीला नगर जरीपटका में महिलाओं द्वारा तुलसी विवाह पूजा का आयोजन किया गया। हिंदू धर्म में तुलसी विवाह करना बेहद ही मंगलकारी माना जाता है। कार्तिक शुक्ल पक्ष की द्वादशी को तुलसी का विवाह शालिग्राम से करने की परंपरा है। कहा जाता है कि तुलसी विवाह कराने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होने के साथ जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। इस अवसर पर गुरु दरबार से दादी जग्यासी, अनुखियानी, सोना बुधावानी, रुक्मिणी चंदवानी, हीना मिरानी, दिव्या आहूजा, खुशी आहूजा, रितिका अंगनानी, सीमा नैनानी, नैना चंदवानी, सोनी मिरानी, दिव्या मिरानी, सोनल छबलानी, मन्नत मिरानी, पूनम खियानी, जिया अंगनानी की मौजूदगी रही। पंजाब नेशनल बैंक द्वारा महाराष्ट्र में किसानों को प्रशिक्षण सुविधा दिलाने हेतु चंद्रपुर जिला स्थित अजयपुर ग्राम में किसान प्रशिक्षण भवन का निर्माण प्रस्तावित है। उक्त प्रशिक्षण भवन के निर्माण हेतु 18 नवंबर को पंजाब नेशनल बैंक किसान कल्याणकारी ट्रस्ट और सीपीडब्ल्यूडी Nagpur के मध्य एमओयू पर हस्ताक्षर हुए। पंजाब नेशनल बैंक की ओर से आशीष चतुर्वेदी, मंडल प्रमुख Nagpur एवं सीपीडब्ल्यूडी Nagpur की ओर से सतीश भगत कार्यकारी अभियंता द्वारा एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। ज्ञातव्य है कि इस प्रशिक्षण केंद्र के खुलने से महाराष्ट्र राज्य के किसानों को इसका लाभ मिलेगा। अनुस्वर समकालीन समूह और इंडिया नोटबुक्स के संयुक्त तत्वावधान में आभासी मंच पर वरिष्ठ व्यंग्यकार रामस्वरूप दीक्षित के प्रथम व्यंग संग्रह कड़ाही में जाने को आतुर जलेबिया का लोकार्पण किया गया।
कार्यक्रम की अध्यक्षता सुभाष चंद्र ने की। उन्होंने दीक्षित की सराहना की। उनके व्यंग में वीट की कमी नहीं है। कार्यक्रम के अतिथि पद्मश्री ज्ञान चतुर्वेदी ने कहा कि व्यंग की ताकत को समझना हो तो इस पुस्तक को पढ़ना चाहिए। व्यंग विधा के लिए ये चुनौती का समय है। ऐसे समय में दीक्षित का संग्रह महत्वपूर्ण स्थान रखता है। विशिष्ट अतिथि डॉक्टर रमेश तिवारी, युवा ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता डॉक्टर हरीश नवल, निर्मल गुप्त, इंदौर से डॉक्टर तीरथ सिंह खरबंदा, इंडिया नोटबुक्स प्रकाशन, नोएडा के चेयरमैन डॉक्टर संजीव कुमार, जयपुर से प्रभात गोस्वामी, राजस्थान के वरिष्ठ व्यंग्यकार पुलाकी शर्मा, वरिष्ठ व्यंग्यकार रमेश सैनी, वरिष्ठ व्यंग्यकार स्नेहलता पाठक थे। कार्यक्रम का संयोजन स्नेहा देव ने और संचालन अलका अग्रवाल ने किया। कार्यक्रम में व्यंग जगत की प्राय सभी बड़ी हस्तियां उपस्थित थी। कार्यक्रम में मेधा झा, दीपा स्वामीनाथन और डॉक्टर सुरेश कुमार मिश्र का सहयोग रहा। सिंधी भाषा सलाहकार समिति, साहित्य अकादमी, नई दिल्ली के सदस्य नाट्य लेखक किशोर लालवानी ने ज्ञानपीठ से सम्मानित सुप्रसिद्ध मराठी कवि, लेखक, नाटककार, कथाकार एवं समीक्षक विष्णु वामन शिरडवार कुसुमाग्रज के साहित्य अकादमी पुरस्कृत नाटक नट सम्राट का सिंधी अनुवाद नाट्य सम्राट नाम से केंद्रीय साहित्य अकादमी नई दिल्ली ने प्रकाशित करवाया है। हाल ही में इस पुस्तक का विमोचन सिंधुड़ी यूथ विंग के रजत जयंती वर्ष में अमर शहीद संत कंवर राम साहिब की पुण्यतिथि पर आयोजित कार्यक्रम एक शाम संत कंवर राम के नाम किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि अमरावती से पधारे अमर शहीद संत कंवर राम साहिब के पड़पोते राजेश मोरडिया, समाजसेवी वाधनदास तलरेजा, विजय केवला रमानी, खटवारी दरबार के संचालक भाई फकीरा, पूर्व नगर सेवक सुरेश जग्यासी, धर्मदास दरबार के संचालक चुन्नीलाल चेलानी, रंगमंच कलाकार तुलसी सेतिया, हरभगवान नागपाल, प्रोफेसर प्रकाश केवल रामानी, गौरमुख मोटवानी, लक्ष्मण थावानी, किशन आसुदानी, राकेश मोटवानी, परसराम चेलानी, विजय विधानी तथा इस पुस्तक के अनुवादक किशोर लालवानी उपस्थित थे। विमोचन समारोह में साई राजेश मोरडिया ने कहा कि किशोर रंगमंच कलाकार, लेखक तथा नाटककार है। पूर्व नगर सेवक सुरेश जग्यासी ने कहा कि किशोर पिछले 40 वर्षों से निरंतर सिंधी रंगमंच की सेवा कर रहा है। वह सांस्कृतिक गतिविधियों में बढ़ चढ़कर योगदान देता है। आम आदमी पार्टी ने जिस तरह दिल्ली पर तीसरी बार जीत हासिल की है, उसी उद्देश्य को आगे बढ़ाते हुए उसी उद्देश्य को आगे बढ़ाते हुए राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने महाराष्ट्र के सभी चुनाव पर अपने उम्मीदवार लड़ाने का फैसला किया है। Nagpur, मुंबई, पुणे के शहरों में महानगर पालिका चुनाव सामने है। वह कामठी नगर परिषद का चुनाव भी सिर पर है। आने वाले दिसंबर जनवरी में चुनाव निश्चित है। आम आदमी पार्टी कामठी शहर अध्यक्ष शौकत अली बागवान पिछले आठ सालों से पार्टी में सक्रिय रूप से काम कर रहे हैं। उन्होंने पार्टी के प्रचार के लिए भारत के सभी हिस्सों में पार्टी का प्रचार और चुनाव के विषय पर महत्वपूर्ण रूप से सहभागी रहे हैं। फिलहाल कामठी नगर परिषद पर वे लगातार काम करते हुए संगठन को मजबूत कर रहे हैं और पार्टी के अच्छी उम्मीदवार को पार्टी में लाकर उनके साथ काम करते हुए पार्टी को मजबूत कर रहे हैं।
अरविंद केजरीवाल को आदर्श मानकर ईमानदारी जनहित में काम कर शौकत अली कामठी में सभी सीट जीतने का दावा कर रहे हैं। आपके वरिष्ठ पदाधिकारियों को भी ये दृढ़ विश्वास है कि शौकत अली के नेतृत्व में कामठी नगर परिषद में आम आदमी पार्टी की जीत पक्की है। अपनी चार दिवसीय यात्रा पर Nagpur पहुंचे राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख सांसद शरद पवार का सराफा स्वर्णकार गलाई वाले व पुलिस विभाग की एक संयुक्त दक्षता समिति की ओर से होटल सेंटर पॉइंट रामदासपेठ में भव्य सत्कार किया गया। दक्षता समिति प्रमुख राजकुमार गुप्ता ने Nagpur के समस्त सराफा व्यवसायी जगत की ओर से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी द्वारा जो सहयोग प्रदान किया गया उसके लिए आभार माना। उसी तरह Nagpur पैटर्न के तहत संपूर्ण महाराष्ट्र भर दक्षता समिति का गठन करने की मांग को लेकर प्रतिवेदन प्रस्तुत किया। इस कार्य के लिए प्रफुल्ल पटेल, आभा पांडे, गृह मंत्री दिलीप वलसे पाटिल, Nagpur पुलिस आयुक्त मितेश कुमार तथा उनकी टीम एवं एनवीसीसी अध्यक्ष अश्विन मेहाडिया, कैट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीसी भरतिया, हेमंत गांधी, दुनेश्वर पेठे का भी समिति ने आभार माना है। सत्कार के अवसर पर दक्षता समिति प्रमुख राजकुमार गुप्ता, किशोर धाराशिवकर, पुरुषोत्तम कावले, मनुभाई सोनी, सारंग दाबड़े आदि उपस्थित थे। श्री छत्रपति शिवाजी महाराज का गौरवशाली इतिहास आने वाली पीढ़ी तथा युवाओं को प्रेरित कर सके, इस उद्देश्य से पिछले तेरह वर्षों से Nagpur के किलेदार प्रतिष्ठान द्वारा सतत किले की प्रतिकृति बनाकर युवाओं को एक नई प्रेरणा देने का कार्य किया जा रहा है। इस वर्ष सक्करदरा लेक गार्डन परिसर में विशालकाय सिंहगढ़ कोंढाना किले की प्रतिकृति साकार की गई है। Nagpur के सभी किला प्रेमी, शिव प्रेमियों और Nagpur की जनता के लिए ये एक आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। इस किले पर दिवंगत शिवसेना प्रमुख बालासाहेब ठाकरे की पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में शिवसेना जय महाराष्ट्र जनरल व राष्ट्रीय माथाडी कामगार सेना Nagpur द्वारा भेंट दी गई है। इस अवसर पर प्रतिष्ठान के कार्यकर्ता का सत्कार किया गया है। इस अवसर पर Nagpur जिला अध्यक्ष विनोद कल्याणी, रजत हुरडे, अनिकेत इंगले, शुभम बराई आदि उपस्थित थे। महाविकास आघाड़ी की सरकार ने तो विकास शुल्क छप्पन से बढ़ाकर सीधा तीन गुना कर एक सौ अड़सठ रुपए कर दिए हैं। ऐसे अन्यायपूर्ण फैसलों का विरोध करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने गुरुवार को सिविल लाइन स्थित एनआईटी का घेराव किया। इस प्रदर्शन में प्रदेश महामंत्री चंद्रशेखर बावनकुले, शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, कृष्णा खोपड़े, गिरीश व्यास, मोहन मते, विकास कुंभारे, महापौर दयाशंकर तिवारी, विदर्भ के संगठन मंत्री डॉक्टर उपेंद्र कोठेकर, महामंत्री संजय बंगाले, राम अंबुलकर, बाल्या बोरकर, सुनील मित्रा, प्रकाश भोयर, विक्की कुकरेजा, संजय अवचट, देवेंद्र दस्तूरे, किशोर पालांदुरकर, किशोर वानखेड़े, विनोद कन्हेरे के अलावा सैकड़ों नागरिक पदाधिकारियों ने हिस्सा लेकर सामान्य नागरिकों की मांगे बुलंद की।
राष्ट्रीय युवा फ्रंट की ओर से इतवारी शहीद चौक पर पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी की जयंती पर आदरांजलि कार्यक्रम रखा गया है। कार्यक्रम के आयोजक व राष्ट्रीय युवा फ्रंट के अध्यक्ष पिंटू बागड़ी ने बताया कि इस वर्ष भी इंदिरा गांधी के तैल चित्र पर माल्यार्पण कर आदरांजलि दी जाएगी। कार्यक्रम की अध्यक्षता नगर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे करेंगे। कार्यक्रम में प्रमुखता से पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री विलास मुत्तेमवार, विधायक अभिजीत वंजारी, प्रदेश महासचिव अतुल कोटेचा, उमाकांत अग्निहोत्री सहित शहर के अन्य कांग्रेस पदाधिकारी व कार्यकर्तागण उपस्थित रहेंगे। मुंबई में रविवार को एमिनेट रिसर्च द्वारा होटल रमाला इन में national health care leadership award रखा गया, जिसमें भारत के सभी प्रदेश से बड़े बड़े डॉक्टर यहाँ आए। संपूर्ण महाराष्ट्र से best skin laser and hair transplantation clinic in Maharashtra का अवार्ड फ़िल्म जगत के जाने माने कलाकार शक्ति कपूर द्वारा डॉक्टर रिचा यूनिक क्लिनिक की मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर ऋचा जैन को दिया गया। इस अवसर पर फ़िल्म एक्टर शक्ति कपूर ने भी अपने जीवन की सक्सेस स्टोरी बताई और कहा कि मैं भी पहले फ़िल्म में काम करके मुझे दिन के पाँच सौ रुपये मिलते थे। उसके बाद मैंने धीरे धीरे बहुत रोल किए और अपने जीवन में लगभग साढ़े सात सौ फ़िल्मों में विभिन्न भाषा में काम किया और अब मेरे बच्चे भी एक्टर बन गए हैं। आशा करता हूँ कि आप सभी भी इसी तरह से अपने जीवन में सफलता हासिल करोगे। डॉक्टर ऋचा जैन ने खुशी ज़ाहिर की कि इनके क्लिनिक और पर्सनल लाइफ में ये उनका 19वां नेशनल अवार्ड है और उन्हें पाँच इंटरनेशनल अवार्ड भी मिल चुके हैं। साथ ही लगभग सौ स्थानों पर इन्हें राजनीतिक, सामाजिक सम्मान प्राप्त हो चुके हैं।
महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आदेशानुसार Nagpur शहर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे के मार्गदर्शन में मध्य Nagpur ब्लॉक कांग्रेस कमेटी द्वारा हंसापुरी खदान ज्योतिनगर में घर घर जाकर जनजागरण अभियान चलाया गया। ब्लॉक अध्यक्ष गोपाल पट्टम के नेतृत्व में एवं वरिष्ठ नेताओं के तत्वावधान में आयोजित किया गया। इस अवसर पर ब्लॉक उपाध्यक्ष मदन गौर, शहर कांग्रेस कमेटी के महासचिव रवि गौर, युवा कांग्रेस के उपाध्यक्ष वसीम खान, अल्पसंख्यक उपाध्यक्ष मोहम्मद समीर, वरिष्ठ नेता आनंदराव बोरीकर, प्रीतम लाला गौर, विजय साखरे, राजेश गंगोत्री, पंकज गौर, रामलाल गौर, निकुंज गौर एवं ब्लॉक के पदाधिकारी प्रमुख रूप से उपस्थित थे। गुरु घासीदास सतनामी समाज मानव उत्थान ट्रस्ट के तत्वावधान में मिनीमाता नगर गुरु घासीदास गुरुद्वारा में समस्त सतनामी समाज की बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें 24 नवंबर को होने वाले सत्संग, 18 दिसंबर को सद्भावना रैली, आगामी परम पूज्य गुरु घासीदास बाबा जी की दो जयंती समारोह पर विशेष चर्चा, ट्रस्ट के पाँच वर्ष पूर्ण होने पर चुनाव पद्धति से नए पदाधिकारी नियुक्ति, इन सभी महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा परिचर्चा समस्त सतनामी समाज की उपस्थिति में आहूत हुआ। बैठक की शुरुआत तुलसीराम जोशी ने सभी विषयों पर विस्तार पूर्वक जानकारी देते हुए संबोधित किया। अध्यक्ष नरेंद्र बघेल ने सभी से निवेदन किया कि समाज में एकजुटता बनाए रखने के लिए समाज के अच्छे कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले और सहभागी बने। दो जयंती समारोह के लिए अध्यक्ष मंथिरदास भट्टाचार्य, धनराज बंजारे, रामकुमार खुटेल, रुपेश कुरे, कृष्णा लहरे, सुनील कोसरे को सर्वसम्मति से पदाधिकारी नियुक्त किया गया। नवनियुक्त पदाधिकारियों ने समाज का आभार माना तथा उपस्थित संत समाज ने एक स्वर में दो जयंती समारोह को हर्षोल्लास के साथ मनाने पर सहमति जताई। बैठक में दीपक रात्रे, हेमंत कुरे, कृष्णा खुटेल, अनुज कुसरे, गुलाब जांगड़े आदि उपस्थित थे। त्रिपुरा का मस्जिद मामला सभी को झकझोरने वाला है। इस घटना का असर महाराष्ट्र के अमरावती, मालेगांव और नांदेड़ में हिंसाचार के रूप में दिखाई देना काफी शर्मसार है। इस घटना को लेकर लोगों में दूरियां निर्माण करते हुए भाजपा आग भड़काने का प्रयास कर रही है। इस आशय का आरोप गुरुवार को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व सांसद शरद पवार ने लगाया। देसाईगंज शहर के क्रीड़ा संकुल मैदान में दोपहर 12 बजे राकापा सुप्रीमो शरद पवार की अध्यक्षता में किसान, मजदूर व कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस अवसर पर वे भाषण दे रहे थे। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि जिस समय वे प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, उस समय देश की जनसंख्या 40 करोड़ के करीब थी। आज देश की जनसंख्या 125 करोड़ के आसपास है। जनसंख्या बढ़ने के साथ साथ प्रकल्पों की संख्या भी अब बढ़ने लगी है, जिसके चलते विकास की अनेक समस्याएं निर्माण हो रही है। आदिवासी बहुल गढ़चिरौली जिले में भी विकास की अनेक समस्याएं हैं। यहाँ के आदिवासियों को विकास की मुख्य धारा में जोड़ने की आवश्यकता है। केंद्र सरकार द्वारा राज्य सरकार को अब भी चौबीस हजार करोड़ रुपए की निधि उपलब्ध नहीं करवाई गई है, जो दुर्भाग्यपूर्ण है। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।